भजन सहिता अध्याय पच्पन विश्वास घाती के विनाश के लिए प्रार्थना ये परमिश्वर मेरी प्रार्थना की ओर कान लगा और मेरी गिडगड़ा हट से मूना मोड मेरी ओर ध्यान देकर मुझे उप्तर दे मैं चिंता के मारे छट पटाता हूं और ध्याकूल रहत हूं क्योंकि शत्रू, कोलाहा और दुष्ट उपदरब कर रहे हैं वे मुझ पर दोशारोपन करते हैं और क्रोध में आकर सताते हैं मेरा मन भीतर ही भीतर संकट में है और मृत्यू का भै मुझे में समा गया है भै और कम-कपी ने मुझे पकड़ लिया है और भै के कारण मे मेरे रोए रोए खड़े हो गए हैं तब मैंने कहा भला होता कि मेरे कबुतर के से पंक होते तो मैं उड़ जाता और विश्राम पाता देखो फिर तो मैं उड़ते उड़ते दूर निकल जाता और जंगल में वसेरा लेता मैं प्रचंड व्यान और आंधी के जोके से बच कर किसी शरन इस्थान में भाग जाता ये प्रभू उनका सत्यनाश कर और उनकी भाशा में गड़वड़ी डाल दे चूकि मैंने नगर में उब्द्रब और जगड़ा देखा है रात दिन वे उसकी शहर पना पर चड़कर चारो ओर भूमते हैं और उसके भीतर दुष्टता और उत्पात होता है उसके भीतर दुष्टता से भरे बसेरा डालते हैं और अंधेर हत्याचार और छल करके चोक से दूर नहीं होते जो मेरी नाम धराई करता है वो शत्रू नहीं था नहीं तो मैं उसको सह लेता जो मेरे विरुद बढ़ाई मारता है वो मेरा बैरी नहीं है नहीं तो मैं उससे छिप जाता पर अंतुवा तो तू ही था जो मेरी बराबरी का मनुश्य मेरा परमित्र और मेरी जान पहचान का था हम दोनों आपस में कैसे मीठी मीठी बाते करते थे हम भीड के साथ परमेश्र के भवन को जाते थे उनको मृत्यु अचानक आ दबाए वे जीवित ही अधुलोक में उतर जाए क्योंकि उनके घर और मन दोनों में मुराईया और उत्पाद भरा है परन्तु मैं तो परमेश्र को पुकारूंगा और यहोवा मुझे बचा लेगा सांज को भोर को दुपहर को तीनों पहर मैं दुआई दूँगा और कराता रहूँगा और वहां मेरा शब्द सुन लेगा जो लड़ाई मेरे विरुद मची थी उससे उसने मुझे कुशल के साथ बचा लिया है उन्होंने तो बहुतों के संग लेकर मेरा सामना किया था परमेश्वर जो आदी से विराजमान है यह सुनकर उनको उत्तर देगा ये वे हैं जिन में कोई परिवर्तन नहीं और उनमें परमेश्वर का भै है ही नहीं उसने अपने मेल रखने वालों पर भी हाथ छोड़ा है, उसने अपनी वाचा को तोड़ दिया है, उसके मुझ की बाते तो मखन सी चिकनी थी, परंतु उसके मन में लडाई की बाते थी। उसके वचन तेल से अधिक नर्म तो थे परंतु नंगी तलवारे थी अपना बोज यहोवा पर डाल दे वा तुझे संभालेगा वा धर्मी को कभी टलने न देगा परंतु है परमेश्वर तु उन लोगों को विनाश के गड़े में गिरा देगा हत्यारे और छली मनुष्य अपनी आधी आयू तक भी जीवित ना रहेंगे परंतु मैं तुझ पर भरोसा रखे रहूंगा आमीन